इश्कुबास की खिटगी तोर कहानी देखने के बाद अब लोग धिंचा कहानी को पसंद कर रहे हैं जी हां हम बात करें इश्कुबास सीजन टू की जिसमें आप सब देख रहे हैं कि क्या से धिंचा कहानी की शुरुवात हो गई है और एक तरफ ACP अधिती है जो शिवांश का सच पता लगा रही है तो वहीं दूसरी और शिवांश हर बार के तरह इस बार भी धोखा देने में हो गया है कामयाब जिसके साथ ही अब शो की कहानी में आपने अभी तक नहीं देखा है कि रिकारा और उव्या की एंट्री हुई है कि उनकी और कोई नहीं बल्कि बेटी ही नजर आ सकती है जैसा कि आपने शो के पिछले सीजन में देखा होगा कि तीन भायों की तिगड़ी हमें देखने का मिली थी तो इस बार कहानी कुछ अलग देखने को हमें मिल सकती है जहां खबर है कि रूब्या की एंट्री होगी तो पूरी कहानी बदल जाएगी और इसके साथ ही आपको में भी जानकार देखेते हैं कि इश्कबास का नया प्रोहूमी अब जल्दी रिलीस कहने वाले हैं शोखों में करस्त को देखा ये मज़ेदार होगा कि आखिर कैसी होगी शोखी आदी कहानी फिलाल कुना शोरिम बस इतना ही इशकबास से जोई लेटेस्ट अपडेट्स को जानने एक लिए सब्सक्राइब फिस जो हमारा चैनल टॉपनी जास्ट फियू टॉपनीज से काजल की रिपाउट